हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सबका टीम सर में बात करने वाले अपना आज के लिए जो मैच यहाँ से रहने वाला है किस किस के बीच में। एक तरफ यहाँ से रहेगी भाई कैंट लंका नेपोली की टीम और दूसरी तरफ रहने वाली है रोमा ग्लेडिएटरी। अब क्या कुछ आज के लिए प्रेडिक्शन है, क्या आज के लिए टीम रहती है, क्या सारी चीज़ें रहेंगी, सब कुछ करेंगे डिस्कस। आपको भी देखो T10 पे आप सपोर्ट दिखा रहे हो, T10 के फिर रिजल्ट्स भी ठीक जा रहे हैं, इवन ग्रैंड लीग के लिए भी, स्मॉल लीग के लिए भी। आ, तो फिर कहीं ना कहीं मैंने भी सोचा कि चलो अच्छी जब ग्रैंड लीग आ ही रही है तो फिर कवर करते हैं, क्या पता, क्योंकि चांसेस हाई है और आप में से बहुत सारे लोगों की इवन ग्रैंड लीग में रैंक भी काफ़ी बढ़िया है। आज के लिए भी अच्छी ग्रैंड लीग है तो फिर ग्रैंड लीग खेल ले इस मैच में, ठीक है। तो ध्यान रखना, जितने स्टैट्स बताऊँ सारी चीज़ें आप ग्रैंड लीग में ज़्यादा ट्राई कर सकते हो। स्मॉल लीग आपको पता है T10 में हमेशा रिस्की होती है, ऐसा नहीं कि पिछले दो मैच अगर क्लीन स्वीप कर भी दिए तो तीसरे में अंधाधुंध पैसा लगा लो, वो वाली चीज़ मत करना, ये मैं आपको पहले ही बता देता हूँ, ठीक है। स्मॉल लीग अपने हिसाब से खेलना बहुत ही कम अमाउंट से। आप बस एक दो दिन I think और है जब बाकी अच्छे मैचेस और जो है स्टार्ट हो जाने वाले हैं। बाकी आपने बोला है कि जो 60 टूर्नामेंट चल रहा है वो भी कवर करना है, तो उसकी वीडियो भी आज आ जाएगी, टेंशन ना लो, ठीक है। एक दो बजे के तकरीबन, मतलब इस मैच के हेडलाइन के बाद में मोस्ट प्रॉब्ली। बाकी इस मैच की बात करते हैं तो क्या रही प्रेडिक्शन, क्या रहती है टीम, सारी चीज़ें करेंगे डिस्कस, तो आखिर तक देखते रहना और साथ साथ वीडियो पसंद आए लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाक से कर लो और साथ साथ Telegram Channel भी जरूर ज्वाइन कर लेना, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, क्योंकि काफ़ी सारी जो अपडेट्स वगैरह है, टीम्स वगैरह, वो सब चीज़ें वहीं पर आती है, ठीक है। तो बिल्कुल भी आपको मिस नहीं करनी है। बाकी चलते हैं सर अपने मैच के ऊपर। तो कैंट लंका नपोली वर्सेस रोमा ग्लैडिएटर के बीच में मैच है, जिसमें पॉइंट्स टेबल में अगर देखा जाए तो भाई ओब्वियसली रोमा की जो टीम है वो ऊपर है पॉइंट्स टेबल में, कैंट लंका बहुत नीचे देखने को मिलती है और साढ़े बारह बजे रहेगी इस मैच की हेडलाइन। अब रोमा ग्लैडिएटर की तरफ से जो Playing11 रहने वाली है वो क्या रह सकती है, तो भाई देखो लास्ट टाइम इन्होंने जो Playing11 खिलाई तो वो कुछ ऐसी थी जहाँ पर मुबारक हुसैन, जिनके रिकॉर्ड्स के साथ साथ अगर बात की जाए तो 49 मैचेस बारह सौ इक्यानवे रन थे और तीस दशमलव जीरो दो का एवरेज है। बॉलिंग ये कराते नहीं है। मुनीब नियाजी है, left hand bat right arm pacer, batting plus bowling दोनों देखने को मिलती है। बैटिंग में बोलूँगा ठीक ठाक है, बट बॉलिंग अच्छी है इनकी। आ, इन्होंने बट हर मैच में ऐसा नहीं कि बॉलिंग कराई है। अब रिसेंट में देख लेंगे पिछले पाँच में से कितने मैच में कराई है, बट अगर ओवरऑल रिकॉर्ड सिर्फ हम देखें तो 58 मैचेस 807 रन है, सोलह दशमलव चार छः का एवरेज और यहाँ से भाई 37 इनिंग में इन्होंने बॉलिंग कराई 58 मैचेस में से, जिसमें इन्होंने 35 विकेट्स भी निकाल रखे हैं। देन आते हैं Harpreet, right hand bat right arm medium, 19 match में 457 इनके नाम रन्स है, एवरेज भी काफ़ी अच्छा है 32.64 का। और उसके बाद में अगर देखा जाए तो 19 में से ना 8 मैच में इन्होंने बॉलिंग कराई है और उसमें 9 विकेट इन्होंने निकाल रखे हैं। नेक्स्ट है फिर यहाँ से शदा मगुल जादरान, जो कि right hand bat right arm medium, इकतालीस मैचेस में भाई रन है इनके नाम 403, एवरेज बहुत ही ज़्यादा ख़राब 12.21 का है सिर्फ। और बॉलिंग की अगर बात की जाए वहाँ भी बहुत अच्छा नहीं किया हुआ है, बट ऐसा है कि आपको ज़्यादातर matches almost 99% of the matches में आप बॉलिंग कराते हुए नजर आएंगे, जैसा आप देख भी सकते हो इकतालीस मैचेस में से ना इन्होंने उनतालीस मैचेस में बॉलिंग कराई और अट्ठाईस विकेट इन्होंने निकाल रखे हैं। उसके बाद में बारी आती है मुख्ता मुख्तियार सिंह की, right hand bat right arm medium, चालीस मैच में रन इनके नाम पे सिर्फ फोर एटी सिक्स ही है। एवरेज की बात की जाए सेवनटीन पॉइंट थ्री फाइव का है। फोर्टी मैचेस में से थर्टी सेवन मैचेस ऐसे हैं जिसमें बॉलिंग कराई है और इनके विकेट तो भाई एकदम लाजवाब रहे, मतलब फोर्टी नाइन विकेट्स आपको थर्टी सेवन इनिंग्स में इनके देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद में बारी आती है यहाँ से अमदुल हक की, जो कि right hand bat right arm pacer है। आठ मैच में चौबीस रन है, आठ का एवरेज और आठ में से सात मैच में बॉलिंग कराई जिसमें विकेट इन्होंने निकाल रखे हैं यहाँ से चार। उसके बाद में है यहाँ से Shifat Amin, right hand bat right arm medium. आप देखो ओवरऑल वैसे देखा जाए ना तो अच्छे खिलाड़ी मैं बोलूँगा यहाँ तक आके ख़त्म हो जाते हैं जिनको आप स्मॉल लीग या इवन ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हो। बाकी आपको एक ये मैं बोलूँगा आपको लिए ठीक ठाक ऑप्शन बन जाते हैं जहाँ पर कि जितेंद्र प्रकाश है, right hand bat right arm pacer है, ऑब्वियसली बैटर नहीं है बॉलर है, तो आपको रन तो देखने को नहीं मिलते हैं, बट विकेट इन्होंने सैंतीस में से उनतीस मैचेस में बॉलिंग कराई है, उन्नीस विकेट है। बट बाकी आप देखोगे ना शिफत अमीन दस मैच जीरो रन, छः मैच में बॉलिंग कराई है, दस में से विकेट सिर्फ दो ही निकाल रखे हैं। उसके बाद में यहाँ से जुल्करनैन अली है जो कि बहुत नीचे आते हैं बैटिंग में, twenty seven match seventy four run है, बॉलिंग भी सिर्फ एक ही मैच में करे तो ना तो बैटिंग ना बॉलिंग किसी से भी कुछ नहीं किया हुआ है। नेक्स्ट उसके बाद में फिर रेहान मियाँ है जो कि बॉलिंग कराते नहीं है, बैटिंग की अगर बात करें तो चौदह मैच में सिर्फ और सिर्फ चार रन है। और उसके बाद में यहाँ से जमाली देखने को मिल जाते हैं। हाँ इन्होंने विकेट ज़रूर मैं बोल सकता हूँ निकाल रखे हैं, दस मैच में से नौ मैच में बॉलिंग कराई जिसमें छः विकेट है। तो ओवरऑल ना इस टीम में दो तीन खिलाड़ी ऐसे हैं जो ज़्यादा काम के नहीं बनते हैं, जैसे कि यहाँ से क्या शिफत अमीन है, जुल्करनैन अली है और उसके बाद में यहाँ से रेहान मियाँ है। बाकियों के ऊपर डेफिनेटली आप स्मॉल लीग या ग्रैंड लीग में रिस्क ले सकते हो। स्पेशली ग्रैंड लीग के लिए रिस्क लेने के लिए ऑप्शन पता है काफ़ी अच्छे रहते हैं। एक तो मुख्तियार सिंह काफ़ी बढ़िया ऑप्शन है यहाँ से, उसके बाद मुनीब नियाजी एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन बनता है, एंड इवन सिर्फ जो बैटिंग करेंगे मुबारक हुसैन वो भी एक काफ़ी बेहतर ऑप्शन बनते हैं, क्योंकि ऐसा रहता है ना कि T10 में ज़्यादातर जो कैप्टन बनाया जाता है इवन ग्रैंड लीग के लिए भी स्मॉल लीग के लिए भी वो ऑलराउंडर्स को बनाया जाता है। बट ग्रैंड लीग में आप जब कुछ अलग करने जाते हो, हालांकि ज़्यादातर टीम आप भी मैं बोलूँगा कि ऑलराउंडर्स को ही बनाना, क्योंकि ninety percent of the chance वही रहते हैं कि वही अच्छे पॉइंट्स देंगे। बट कभी कभार ऐसा होता है ना कुछ अलग हो जाए तो उस केस में वो कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए ना यहाँ से जितेंद्र प्रकाश काफ़ी अच्छा ऑप्शन रहता है, मुबारक हुसैन काफ़ी अच्छा ऑप्शन बनता है कि अगर ये बैटिंग से ही अच्छे पॉइंट्स दे जाए तो फिर एक अलग हट के डेफिनेटली एक यहाँ से जो है वो बन सकते हैं, तो वो एक चीज़ यहाँ से हो जाती है। बाकी नेक्स्ट बात की जाए इनके रिसेंट फॉर्म के तो मुबारक हुसैन देखो रिसेंट फॉर्म इनका देखा जाए तो 64, 32, दो बार जल्दी आउट हुए, बाकी 55, 32, 64 की इन्होंने इनिंग खेल रखी है। मुनीम नियाजी का रिसेंट फॉर्म देखा जाए तो भाई 36 रन 0 विकेट, छप्पन रन 2 विकेट, 4 रन 0, 0 रन 1 और यहाँ से 14 रन। बाकी पिछले दो मैचेस इनके भी अच्छे गए। हरप्रीत की बात की जाए एक मैच में 25, बाकी में 7, 5 और सिर्फ 6 रन उन्होंने बनाए हुए हैं। उसके बाद में शर्मा गुल ज़्यादा रन रहते हैं, इनके नाम को विकेट्स भी साथ साथ रन भी देखने को मिल जाते हैं। दो मैच में हालांकि रन नहीं है बट वहाँ पर विकेट्स है और उसके अलावा उनतीस रन एक विकेट और यहाँ से इकसठ रन दो विकेट के साथ में है। उसके बाद में आते हैं मुख्तियार सिंह, इनकी तरफ से हालांकि रन थोड़े से कम है बट विकेट में कोई कमी नहीं है, दो विकेट, एक विकेट, तीन विकेट एंड then यहाँ से दो विकेट इन्होंने निकाले हुए हैं। उसके बाद में यहाँ से आ, क्या बोलते हैं अमदुल हक रहते हैं, जो कि विकेट्स अगर देखें दो विकेट, एक विकेट, एक wicket and then zero wicket. हालांकि रन नहीं है इनके नाम, सिर्फ आपको विकेट्स में ही यहाँ से जो है अच्छा परफॉर्मेंस देखने को मिल जाता है। उसके बाद में बारी आती है शिफा तमीन, तीन मैचेस, एक में ज़ीरो विकेट, एक में ज़ीरो विकेट और एक में रन बनाए इन्होंने ज़ीरो। और हालांकि ये रिकॉर्ड जो है पूरे पाँच मैचेस का है, जिसमें से दो मैच में उन्होंने बैटिंग बॉलिंग कुछ नहीं किया था। ठीक है, जो सारे रिकॉर्ड्स हैं ना वो पाँच मैचेस के ही हैं। आ, इनका भी पाँच मैच का है, इन्होंने बॉलिंग सिर्फ दो में कराई है, बाकी तीन में ना इनकी बैटिंग आई ना इनकी बॉलिंग आई, जिसमें दो में बॉलिंग कराई थी उसमें एक विकेट है। उसके बाद में यहाँ से जुल्करनैन अली है, इनकी बैटिंग सिर्फ दो ही मैच में आई, एक और नौ रन बनाए थे, बाकी तीन मैच में इनकी बैटिंग ही नहीं आई थी। Then यहाँ से रेहान मियाँ है, इनकी पांचों मैचेस में बैटिंग नहीं आई, सोचो पिछले पांच मैच जो है एक भी मैच ऐसा नहीं है जिसमें इनकी बैटिंग आई हो। उसके बाद में नेक्स्ट बात की जाए जमाली, इन्होंने बॉलिंग कराई है भाई पिछले पाँच में से चार मैच में और सब में इन्होंने एक एक विकेट निकाल रखा है। नेक्स्ट बात करते हैं केंट लंका नेपोली। हालांकि अगर आपने परसों का मैच देखा होगा T10 को तो आपको पता होगा कि ये टीम तो हम कवर कर चुके हैं, बट अगर नहीं पता तो कोई दिक्कत नहीं, कुछ खिलाड़ी चेंज भी हो गए तो उनके बारे में बता देता हूँ। देखो ईशान शामिंडा है, left hand bat left arm orthodox, 33 matches 395 run है, 15.80 का एवरेज। और भाई यहाँ से इन्होंने तैंतीस में से तेईस मैच में बॉलिंग कराई जिसमें इन्होंने विकेट निकाले अट्ठारह। विशाल सेना नायक के देखने को मिलते हैं, left hand bat right arm pacer, नौ मैच तीन सौ चौबीस रन है, इनकी बैटिंग काफ़ी ज़बरदस्त रहती है। आठ मैच में इन्होंने बॉलिंग की है और जिसमें से कि इन्होंने विकेट भी निकाले जो कि है छः। Then यहाँ से Nicolo Fernando left hand bat left arm spin ये डालते हैं, बत्तीस मैचेस में पाँच सौ आठ रन है, बीस दशमलव तीन दो का एवरेज और बत्तीस में से भाई इकतीस मैच में इन्होंने बॉलिंग भी कराई जिसमें इन्होंने विकेट निकाले पच्चीस। आपको ना अच्छे ऑलराउंडर्स ऊपर ही देखने को मिल जाते हैं, बाद में तो जो खिलाड़ी आते हैं ना तीन चार वो ज़्यादा काम के रहते नहीं है। आ, हर टीम से बात कर रहा हूँ मैं, सिर्फ इन्हीं की नहीं। Irosh Vimukthi right hand bat right arm medium, पैंतालीस मैच में रन तो उतने देखो इनके नाम है नहीं, और छब्बीस मैच में बॉलिंग कराई जिसमें इन्होंने विकेट निकाल रखे हैं भाई चौबीस। नेक्स्ट यहाँ से धनुष्का शल्वा है, लेफ्ट हैंड बैटर है, उनतालीस मैच में तीन सौ चौंतीस रन है, बारह दशमलव तीन सात का एवरेज और तेरह मैचेस में इन्होंने बॉलिंग कराई जिसमें इन्होंने विकेट निकाल रखे हैं बारह। तो ये समझ के चलो कि हर मैच में बॉलिंग नहीं कराते, ना तो इरोश विमुक्ति और ना ही यहाँ से धनुष्का सिल्वा। उसके बाद में नेक्स्ट बात की जाए यहाँ से कंतागे थिमीरे रहते हैं, ग्यारह मैच में रन है इनके नाम पैंतीस और ग्यारह में से इन्होंने छः मैच में बॉलिंग कराई हुई है जिसमें इन्होंने विकेट निकाल रखे हैं मात्र दो।
ठीक है, left arm pacer. Usman Abid का कोई भी ऐसा अच्छा रिकॉर्ड है नहीं। विनीला परेरा की बात की जाए, नौ मैच में तैंतीस रन है और नौ मैच में इन्होंने विकेट निकाले हुए छः, ऑलमोस्ट हर मैच में बॉलिंग कराई है। स्टीफानो कनाला है, दस मैच है और रन सिर्फ इनके नाम है सिर्फ और सिर्फ जीरो। <laughs> उसके बाद में यहाँ से अचिंती देनुहन है, इकतीस मैच में बत्तीस विकेट, इकतीस मैचेस खेले हैं एक्चुअली, जिसमें इनकी बैटिंग आई है, बट इकतीस में से इन्होंने सिर्फ छब्बीस ही मैच ऐसे हैं जिसमें कि इन्होंने क्या बोलते हैं छब्बीस मैच में इन्होंने बॉलिंग की और बत्तीस विकेट इन्होंने निकाल रखे हैं। Then यहाँ से फर्नांडो है, शैन फर्नांडो, अठारह मैच में रन तो हालांकि इन्होंने एक भी नहीं बनाए वो, बट अठारह में से इन्होंने नौ मैचेस में बॉलिंग की और उन नौ मैचेस में इन्होंने विकेट सिर्फ चार ही निकाले। तो इसलिए बोलता हूँ बात के जो खिलाड़ी बचते हैं ना ज़्यादा कुछ काम के रहते नहीं है, जैसे कि उस्मान आबिद तो चलो विकेट वगैरह है इनका रिसेंट फॉर्म ठीक है। इधर से कनाला को देख लो, शैन फर्नांडो देख लो, आधे मैचेस बॉलिंग कराई उसमें भी इतने विकेट इनके नाम रहते नहीं है। नेक्स्ट यहाँ से आ, कन आ, क्या बोलते हैं कनातके थिमीरा है यहाँ से, जिन्होंने ज़्यादा कुछ खास परफॉर्मेंस दिखाया नहीं है। तो ये कुछ खिलाड़ी है जो स्मॉल लीग ना ग्रैंड लीग दोनों के लिए उतने इंपॉर्टेंट नहीं बनते, बट स्टिल कहीं ना कहीं आप एक ना एक टीम में अगर चाहो तो ले सकते हो ग्रैंड लीग में। स्मॉल लीग की टीम में तो ऑब्वियसली नहीं बनता है। स्मॉल लीग के लिए तो आपके पास में ईशान शामिंदा है, विशाल सेन नाइक है, निकोलो फर्नांडो है, इरोश मुक्ति आपके पास में लेने के लिए धनुष्का सिल्वर रहते हैं। उसके अलावा आप चाहो तो यहाँ से अचिंता देनुअन को आप पिक कर सकते हो। ये कुछ खिलाड़ी है कैंट कैंट लंका की तरफ से। रिसेंट की बात की जाए ईशान शामिंदा, रिसेंट फॉर्म पिछले तीन मैच तो उतने अच्छे नहीं है। हाँ, उससे पहले इकतीस रन एक विकेट, बारह रन एक विकेट इनके नाम था। विशाल सेना नायक के तो कहीं ना कहीं बोल सकते हो ऑलमोस्ट हर मैच में अच्छा परफॉर्मेंस है, बॉलिंग को लेके नहीं बट बैटिंग को लेके ज़्यादा। सौ रन जीरो विकेट, बाईस रन एक, तेईस रन एक, उनचास रन एक और यहाँ से बीस run zero wicket. Nicolo Fernando आ, बहुत कम पिक प्लेयर है ये, ज़्यादा लोगों ने नहीं लिया हुआ है। क्यों? क्योंकि पिछला मैच फ्लॉप रहा था, बट हाँ अच्छा खिलाड़ी है, रन वगैरह आपको उनकी तरफ से हो सकता है, रन भी साथ साथ विकेट भी देखने को मिल जाए। रिसेंट फॉर्म तेईस रन एक विकेट, उन्यानवे रन जीरो, छः रन जीरो, चौदह रन एक विकेट है। इरोश विमुक्ति पिछले पाँच में से भाई तीन ही मैच ऐसे हैं जिसमें बैटिंग बॉलिंग की है, जिसमें से एक मैच में ग्यारह रन दो विकेट, एक मैच में तेईस रन और एक मैच में जीरो रन एक विकेट था। बाकी धनुष्का सिल्वा बाईस, इकतीस और जीरो। थिमीरा की बात की जाए तो छब्बीस रन एक मैच में, एक मैच में जीरो विकेट, एक मैच में एक रन और जीरो विकेट इनके नाम थे। उसके अलावा यहाँ से उस्मान आबिद है, राइट आर्म पेसर, चौबीस run zero wicket, zero run zero wicket, तीन रन जीरो विकेट और उसके बाद में जीरो विकेट है। हालांकि रिसेंट फॉर्म तो है इनका, बट ज़्यादा कुछ खास नहीं है। आ, तो एक वो जो बोल रहा था ना मैं, जिसमें जी एल एस एल में किसी को ज़्यादा प्रेफर नहीं कर सकते, उस्मान आबिद भी हो जाता है। बाकी यहाँ से विनीला परेरा है, right hand bat right arm medium, आठ रन जीरो विकेट, एक मैच में तीन, एक में एक और एक में एक विकेट है और एक मैच में फिर जीरो विकेट। तो डिसेंट ऑप्शन आपके लिए पिक करने के लिए, एटलीस्ट बॉलिंग तो करेगा पांचों में आ, इस मैच में ना पूरी, तो कहीं ना कहीं हो सकता है कि एक ना एक विकेट निकाल दे, स्पेशली पहले बॉलिंग करते हो। और उसके बाद में स्टीफनो कनाला है, एक ही मैच में बैटिंग आई है इनके जिसमें इन्होंने रन बनाए थे सिर्फ जीरो।
और उसके अलावा यहाँ से अचिंता देनुवन है, एक रन ज़ीरो विकेट ज़ीरो विकेट और then again एक विकेट है। बॉलिंग पूरे पाँच मैच में नहीं कराई, पाँच में से तीन में ही कराई है। एंड then यहाँ से शेन फर्नांडो है, आ, इनकी तरफ से बॉलिंग ज़्यादा देखने को मिली है, पाँच में से एटलीस्ट चार मैचेस में विकेट सिर्फ दो ही निकाले, बाकी के तीन मैचेस में नील बटे सन्नाटा डाई। आ, बाकी देखो लास्ट मैच जो बॉलिंग रही थी ना इस टीम की कहीं ना कहीं भाई ऐसी थी, विशाल सेना नायक, शेन फर्नांडो, कंतकी थिमारा, निकोलो फर्नांडो, विनीला परेरा, उस्मान आबिद। तो भाई यहाँ कुछ ऐसा था कि चलो एक ओवर में उन्नीस पड़ गए, अगले बॉलर को बॉलिंग देते हैं, शायद वो किफ़ायती डाल दे, उसने एक ओवर में अट्ठारह दे दिए। उसके बाद बात हुई विनीला परेरा अगले बॉलर को बॉलिंग देते, वो शायद किफ़ायती डाल दे, इन्होंने बॉलिंग किफ़ायती की भी, एक दशमलव पाँच में सोलह रन एक विकेट। फिर उस्मान आबिद को दिया गया जिन्होंने एक ही ओवर में छब्बीस रन दे दिए थे, हार के कारण, हार का कारण भी बने कहीं ना कहीं। और दूसरी टीम से भाई प्रॉपर पांच ही बॉलर यूज़ हुए थे, जहां पर आ, मंसूर जमाली थे, अमदुल हक थे, उसके बाद मुख्तियार सिंह, शाद आ, क्या बोलते हैं शादम गुल ज़ातरान और उसके बाद में मुनीम नियाजी। लास्ट मैच की इनकी कुछ बॉलिंग ऐसी थी जहां सबने दो दो ओवर कराए थे। और यहाँ से आपको पता है कि आधी बार एक ओवर कराते हैं, कुछ बॉलर कभी कभार बॉलिंग कराते, कुछ नहीं कराते, तो यहाँ की बॉलिंग थोड़ा आपको अनएक्सपेक्टेड टाइप देखने को मिल सकती है कैंट लंका की तरफ से। टीम की बात करें तो नियाजी, मुबारक हुसैन दोनों को रखा है, विनीला परेरा को उसके बाद में लिया हुआ है, आ, वो क्या बोलते हैं बैटर सेक्शन से, निकोलो फर्नांडो है, ज़ादरान है, उसके बाद में सिंह रहेंगे, शामिंदा है, सेना नाइके, जमाली हक और उसके बाद में हमारे पास वो मुक्ति। चाहो तो मुक्ति की जगह पर किसी और के साथ में भी जा सकते हो, बट मेरे को कोई और ज़्यादा बेटर ऑप्शन मिला नहीं इनसे। फिर अगर कंपैरिजन किया जाए तो कैप्टन क्या है नियाजी को, वाइस कैप्टन क्या है सेन नाइक को। कैप्टन के लिए आपके पास में आ, सिंह भी काफ़ी अच्छे ऑप्शन यहाँ से बन जाते हैं। मुबारक हुसैन थोड़ा सा रिस्की ऑप्शन है, बट ट्राई ज़रूर कर सकते हो अगर करना चाहो तो। तो ये जाती है फिलहाल के लिए जो टीम एंड सब चीज़ें हैं। बाकी वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब अगर नहीं किया हो तो फटाफट से कर लो। एंड बड़ा आप लोग बड़े कमेंट कर रहे हो कि बड़ा अजीब लग रहा हूँ ना आजकल मैं देखने में, क्योंकि पहली बार ऐसा हुआ जब मैंने इतनी ज़्यादा शेविंग कर ली है, ठीक है, और मैंने पहली बार ही की है आज तक जब से मेरे को बीएड आई है। <laughs> अदरवाइज़ मैंने कभी भी आज तक आ, पूरा क्लीन शेव नहीं किया था, वो भी इसलिए कराना पड़ा क्योंकि चोट लग गई थी। बट ठीक है, चार पाँच दिनों वापस नॉर्मल दिखने लग जाऊंगा। नहीं आजकल मेरे को मैं खुद ही थोड़ा थोड़ा अजीब लगने लग गया हूँ। चलो बाकी ऑल the best इस मैच के लिए। और जो आपने डिमांड की कि भाई सिक्सटी वाले मैच की वीडियो बनाओ तो वो आ जाएगी एक दो बजे के तकरीबन, एक बजे या दो बजे, ठीक है, तो देख लेना।